हेलो स्टूडेंट, आज मैं आज आपको फिजिक्स सेकंड का लेक्चर फिफ्टीन में ध्वनि के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए आज आपको हम शुरू करते हैं ध्वनि। ध्वनि क्या है? साउंड। तो साउंड में सबसे पहले आप परिचय जानिए, मतलब ध्वनि होता क्या है। ध्वनि भौतिक विज्ञान की वह शाखा जिसमें ध्वनि तरंगों के संचरण तथा उनके मार्ग में आने वाली बाधाओं के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। यानी ध्वनि क्या है? भौतिक विज्ञान की वह शाखा है जिसमें ध्वनि तरंगों के संचरण तथा उनके मार्ग में, मतलब ध्वनि चल रही है, संचरण हो रही है, उनके मार्ग में आने वाली बाधाओं के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है, ध्वनिकी कहलाती है। तो सबसे पहले इसमें सैबाइन ने ध्वनि प्रभाव का अध्ययन किया था। तो सैबाइन ने बताया था मनुष्य द्वारा बीस ट्वेंटी हर्ट्स से ट्वेंटी किलो हर्ट्स तक की आवृत्ति के कंपनों को सुना जा सकता है, जिसे श्रवण भी कहते हैं। तो ये तो था ध्वनि और इनका परिचय। अब ध्वनि के अभिलक्षण, तो ध्वनि के अभिलक्षण में ये जानिए आप, पहला है गुणता, यानी इसकी गुणता क्या है, यानी ध्वनि की गुणता। तो ध्वनि का वह अभिलक्षण जिसके कारण हम समान आवृत्ति व समान तीव्रता की ध्वनि में अंतर कर सकते हैं। तो क्या है गुणता बच्चों? जिसमें समान आवृत्ति व समान तीव्रता की ध्वनि में अंतर कर सकते हैं, गुणता कहलाता है, जैसे वाद्य यंत्र। दूसरा बच्चों है प्रबलता। तो प्रबलता क्या है? तो प्रबलता में आपको जानना है, तो प्रबलता ध्वनि का दूसरा अभिलक्षण है। क्या है बच्चों? प्रबलता ध्वनि का दूसरा अभिलक्षण है। इस अभिलक्षण के कारण ही ध्वनि धीमी या तेज सुनाई देती है। ये यानी आप कहने को प्रबलता के बारे में यह भी कह सकते हैं कि प्रबलता ध्वनि या तेज सुनाई देती है, यानी धीमी सुनाई देगी या तेज सुनाई देती है ध्वनि, उसको हम प्रबलता कहते हैं। फिर आता है तारत्व। तारत्व क्या है बच्चों? तारत्व मीन्स पिच। तो तारत्व क्या है? तो तारत्व में क्या है? तारत्व भी जो है वो ध्वनि का प्रमुख अभिलक्षण है, जिसके आधार पर हम मोटी तथा तीक्ष्ण ध्वनि में अंतर कर सकते हैं। जैसा बच्चों जानते हैं कि आदमियों की आवाज़ मोटी होती है और लड़कियों की आवाज़ पतली होती है, तो वो किसमें आता है? तारत्व के कारण होता है। तो तारत्व मीन्स मोटी अथवा तीक्ष्ण ध्वनि में अंतर कर सकते हैं, उसे हम बोलते हैं तारत्व।